हेलो एवरीवन, इससे पहले की वीडियो में हमने डिस्कस किया था किसके बारे में, अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ teaching के बारे में। So understanding level of teaching का मीनिंग और उसके एलिमेंट्स को हमने डिस्कस कर लिया था। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे merits of the understanding level of teaching और इसके demerits को भी साइड बाय साइड कवर करेंगे। सो merits और demerits, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला कि जितने भी आपका teaching में होता है उन सब के कुछ मेरिट्स होते हैं और कुछ demerits होते हैं और लिमिटेशन you can say. तो कभी-कभी लिमिटेशंस ज़्यादा होते हैं और कभी-कभी लिमिटेशंस सिर्फ, जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि अगर क्लासरूम में प्रॉफिट एंड लॉस समझाया गया तो वो एक अंडरस्टैंडिंग लेवल बन गई है, और जब उसी चीज़ को बाहर अप्लाई किया गया तो वो क्या होता है, एप्लीकेशन लेवल, और उसी लेवल को बोलते हैं रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ teaching, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर सपोज टीचर ने बोल दिया कि अगर प्रेजेंट टाइम की बात करें, नाउअडेज 2020-21 में कोरोना के ऊपर आप क्या इम्पेक्ट पड़े हैं लोगों की लाइफ में, उसे लिखिए। ये क्वेश्चन टीचर ने दे दिया फॉर एग्जांपल। तो अब क्या होगा, क्लास में अगर 30-40 स्टूडेंट्स हैं तो हर एक स्टूडेंट अपना अपना अंडरस्टैंडिंग लेवल के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन को प्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि जो उसका अंडरस्टैंडिंग लेवल है वो उसको समझ में आ गया है क्या है कैसे है, तो वो उस चीज़ को इलाबोरेट कर देता है। थिंकिंग एबिलिटी डेवलप होती है अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ, uh, teaching में। थिंकिंग एबिलिटी कैसे डेवलप होगी कि पेंडेमिक्स में क्या-क्या हो रहा था या क्या-क्या हो रहा है या उसके इम्पैक्ट्स क्या हैं, वैक्सीनेशन हुआ कि नहीं है, ये सारी चीज़ें बच्चों के दिमाग में आनी शुरू हो जाएंगी। ये सिर्फ एक एग्जांपल है कि किस तरीके से उनकी थिंकिंग जो लेवल है, वो जो उनकी एबिलिटी है वो डेवलप होती है। नेक्स्ट पॉइंट है knowledge acquires at the level forms on the basis of reflective level of teaching. यहाँ पे नॉलेज को एक्वायर किया जाता है, ठीक है, कि कौन-कौन सी नॉलेज हमें गेन करनी है, कौन-कौन सी चीज़ों की हमें ज़रूरत है। जैसे कि हमने जब इससे पहले वाले वीडियो में डिस्कस किया था कि जो अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ teaching है उसमें क्या होता है कि एक फ्रेम सेट कर दिया जाता है कि teaching लर्निंग का ऑब्जेक्टिव क्या है, उसके बाद जो टीचर है और जो लर्नर है वो दोनों उसके ऊपर काम करते हैं। स्टूडेंट अपना काम करता है और टीचर अपना काम करता है, इसमें दोनों ही क्या करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। लेकिन मेमोरी लेवल में ऐसा नहीं था। एक टीचर जो है वो सब्जेक्ट मैटर को, कंटेंट को ऑर्गेनाइज करता है, ठीक है, प्रेजेंट करता है। किससे पहले, जिससे पहले कि स्टूडेंट्स किसी चीज़ की नॉलेज ले चुके हैं उसके बाद उनको आगे की नॉलेज प्रोवाइड करता है। The new knowledge required is related to the previous knowledge. Previous knowledge से रिलेटेड कैसे होगा, एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ। जैसे कि क्लास में टीचर को प्रोनाउन सिखाना है, ठीक है, प्रोनाउन सिखाने से पहले स्टूडेंट्स को नाउन आना चाहिए। तो एक दिन उसने क्या किया, टीचर ने एक दिन नाउन सिखा दिया। अब नेक्स्ट डे अगर आके वो एडजेक्टिव सिखाएगी, एडजेक्टिव सिखाएगी टीचर, तो क्या होगा, नाउन सिखाए, फिर एडजेक्टिव सिखाए, फिर एडवर्ब सिखाए, फिर प्रोनाउन सिखाए, तो जब वो दो तीन चार टॉपिक बीच में कराने के बाद प्रोनाउन कराएगी तो वहाँ पे कनेक्टिविटी नहीं रहेगी, फिर से उसको नाउन को वहाँ पे थोड़ा बहुत इलेबोरेट करना पड़ेगा। एक बेस्ट वे क्या होता है, नाउन कराया उसके बाद प्रोनाउन, मतलब एक चीज़ दूसरे से अगर रिलेटेड है तो उसको सीक्वेंस में कराया जाता है इस लेवल पे, ठीक है। जैसे कि नाउन के बाद प्रोनाउन कराना, तो वो इसके साथ क्या हो जाएगा, रिलेट कर जाएगा किसके साथ। ये एक मेरिट है अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ teaching की, कि पहले कोई चीज़ आ गई है उसके बाद उस आगे की चीज़ कराना जो कि उसके प्रीवियस से रिलेटेड हो, ये इसके अंदर आ जाता है। नेक्स्ट है here the student do not learn by rote. ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेमोरी लेवल ऑफ teaching में क्या था कि जो स्टूडेंट्स थे वो रोट लर्निंग कर रहे थे, वो रट रहे थे। जैसे मैं, मैंने एग्जांपल दिया था कि जब नर्सरी क्लास में स्टूडेंट आता है या केजी में होता है तो वो, अ, कुछ पोइट्रीज़ को बिल्कुल अपने लिप्स पे रखता है, हालांकि they don't know कि जो अल making of joining of two alphabet जो वर्ड होते हैं उनको क्या बोलते हैं, वो रट के सीख जाता है twinkle twinkle little star poetry. लेकिन यहाँ पे क्या होता है अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ teaching में कि बच्चा रोट लर्निंग नहीं करता है, वो चीज़ों को समझ के करता है, अंडरस्टैंडिंग के साथ करता है। Here they learn by understanding the facts and information and the use of purpose. और अपने पर्पस जो उसका काम है उसको भी यूज़ करता है। लाइक कोई भी काम है, कोई भी ऑब्जेक्टिव अगर सेट किया गया है तो उसका कुछ ना कुछ पर्पस है, कुछ ना कुछ यूज़ है। अगर कोई भी टॉपिक पढ़ाया जा रहा है तो उसके पीछे भी कोई ना कोई पर्पस है या कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव्स है। तो अपने उस पर्पस और अपने उस एडजेक्टिव्स को कंप्लीट करने के लिए, फुलफिल करने के लिए जो स्टूडेंट है और जो टीचर है वो दोनों इसके अंदर क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं। लेकिन अगर हम कंपेयर करें मेमोरी लेवल ऑफ teaching में, तो मेमोरी लेवल ऑफ teaching में क्या था, जो टीचर था वही एक्टिव था, स्टूडेंट्स पैसिव थे। तो जो डेवलपमेंट हो रहा था वो हो तो रहा था but by the rote learning, वहाँ पे अंडरस्टैंडिंग लेवल जो था वो डेवलप नहीं हो रहा था। There is no interaction between the teacher and student at this level. कि यहाँ पे जो teaching हो रही है वो सब्जेक्ट सेंटर्ड होती है, जितनी भी teaching होती है वो सब्जेक्ट सेंटर्ड होती है और ये टाइम कंज्यूमिंग होता है comparison to memory level of learning. जब हमने एलिमेंट्स डिस्कस किए थे तो वहाँ पे था ना कि इवेल्युएशन भी होगा, तो जब ये चीज़ें होंगी तो अगर समझ में नहीं आएगा तो दोबारा से या तीसरी बार या चौथी बार या पांचवी बार, इस तरीके से जब क्लास में उस चीज़ को समझाया जाएगा तो ये एक टाइम टेकिंग हो जाता है, जो हमारा अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ teaching है। ये सब्जेक्ट सेंटर्ड भी होता है, ये इसकी एक डिमेरिट है। सब्जेक्ट सेंटर्ड क्यों होता है? क्योंकि ये अपने सब्जेक्ट अपने कंटेंट पे ही काम करता है। जबकि मेमोरी लेवल में क्या था, वहाँ पे कुछ चीज़ें कंटेंट की नहीं भी होती हैं तो भी उसे सिर्फ इंजॉयमेंट के लिए, जैसे कि पोइट्री का रेसिटेशन या इस तरीके की चीज़ें हो जाती थी।
सीक्वेंस से पढ़ने पे ही चीज़ें समझ में आएंगी, क्योंकि अभी जो टॉपिक पढ़ाया है मेरिट्स और demerits का, मेरिट्स और demerits समझने से पहले आपको इसके एलिमेंट्स और ये अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ teaching क्या होता है ये जानना ज़रूरी है, जो कि आपको teaching aptitude की वीडियो में जिस पे सेवन नंबर मेंशन है वहाँ पे ये मिलेगी, तो आप इसे वहाँ से पहले कवर। नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ teaching, और वो भी हम कवर करेंगे दो तीन वीडियोस में। उसके बाद हमारा एम ऑफ teaching और बाकी के जो कंसेप्ट्स हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे। So don't forget to like and share. अगर आप नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ध्यान रखिए अपना, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।